Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं वर्कशीट नंबर सिक्स, गणित सब्जेक्ट की है बेटा आठवीं क्लास के लिए, ठीक है। तेरह तारीख की है बेटा आपकी दो सब्जेक्ट की वर्कशीट आया करेंगी। अब डेली जनरल वर्कशीट सैटरडे को आएगी, मैं हर बार बताती हूँ, फिर भी आप सब कमेंट में पूछते रहते हो, इसलिए मैं दोबारा बता रही हूँ, ठीक है। और Hindi Medium के बच्चों के लिए बेटा ये, जिसमें हम पढ़ेंगे परिमेय संख्याओं की गुना, ठीक है। तो परिमेय संख्याओं को गुना कैसे करते हैं वो हम पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत ही आसान सी है बेटा। जैसा कि हम जानते हैं कि गुना एक ही संख्या को बार बार जमा करने का प्रतिफल होता है। हमें पता है चार गुना में तीन क्या होता है बेटा, बारह होता है। को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं चार चार चार, इन इसको तीन बार चार को जमा करेंगे तो भी बारह ही आएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर हम इसके नीचे, हम पहले ही कहते हैं कि हर नंबर के संख्या के नीचे एक ज़रूर होता है, ठीक है, हम दर्शाते नहीं हैं, तो हम इनके नीचे एक दर्शा दें, ठीक है, तो भी क्या होगा, ये इस तरीके से समान हो जाएगा, ठीक है। चाहे इसको ऐसे ले लो कि नीचे दोनों हर समान है तो इसलिए उसको एज it is रख दिया और जो ऊपर के उनकी गुना कर दी, ठीक है, ये भी समान हो गया। चाहे तुम इसको जमा कर लो चार और चार चार, इनको एक एक करके चार बाई एक चार बाई एक, तो भी हमारा ये आ जाएगा। हर नीचे एक जैसा है तो इधर आ गया, ठीक है, और ऊपर के चार में चार जुड़े आठ और आठ में चार जुड़े बारह, ठीक है। तो इस तरीके से हो गया ये। तो कुल मिलाकर जो गुना होती है वो क्या होती है, बार बार जब हम जमा करते हैं एक ही संख्या को तो वो गुना होती है एक तरीके से, ठीक है। अपरिमेय संख्याओं की गुना को समझे तो फिर हम गुना क्यों करते हैं, क्योंकि बड़ी संख्या होती है तो हम बार बार उसको जमा करते करते थक जाएंगे। तो हम क्या करते हैं, जितनी बार हमें उसे जमा करना हम उतनी बार उसको गुना कर देते हैं, ठीक है। तो जैसे मेघा ने थ्री बाई फोर किलोग्राम घास अपनी हर गाय को खिलाती है। तो ध्यान से सुनना बेटा, क्वेश्चन क्या है, Megha three by four kilogram घास अपनी हर गाय को, ठीक है, मतलब कि एक से अधिक गाय हैं, को खिलाती है और उसके पास कुल पांच गायें हैं, ठीक है, तो वह सभी गायों को कुल कितना घास खिलाएगी। तो कुल कितनी घास खिलाएगी, मतलब बेटा देखो थ्री बाई फोर वो एक को खिला रही है तो पांच गायें हैं तो पांच बार खिलाएगी, ठीक है, तो पांचों को खिलाएगी वो। तो इस तरीके से आप पांच बार इसको जमा कर सकते हो, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ओके। या फिर आप क्या करोगे, थ्री बाई फोर को, जो थ्री बाई फोर है उसने पांच गायों को खिलाई, तो इसको आप गुना भी कर सकते हो पाँच से, दोनों से आंसर आपका बराबर आएगा। आप कैसे आएगा, डायग्राम से समझो बेटा इसको कि माना एक किलोग्राम घास किसके बराबर है ये। अब हमने इसके बराबर क्यों मानी बेटा ये, क्योंकि देखो नीचे क्या है चार, तो हम घास की बात कर रहे हैं और घास का थ्री बाई फोर्थ किलोग्राम लिया गया है, तो हम उसको चार हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं क्योंकि नीचे कुल लिखते हैं हम, तो हमने चार में कर लिया, ठीक है। अब उसका क्या है थ्री बाई फोर्थ, एक दो तीन, ठीक है, तीन हिस्से, मतलब टोटल हिस्से कितने हैं चार, और चार हिस्सों में से तीन हिस्से वो किसको देती है, गाय को देती है। इसका यही तो मतलब हुआ थ्री बाई फोर का हम पहले कर चुके हैं, तो उसने हर गाय को दिया है ऐसा। तो देखो या तो आप इसको ऐसे लिख लो, थ्री बाई फोर्थ हिस्सा ये हो गया, ठीक है, उसको पांच गायों को दिया, या तो उसको गुना से कर दो, या फिर ये इसके बराबर भी होता है कि एक हिस्सा एक बार ये लिया फिर दोबारा हिस्सा लिया थ्री बाई फोर्थ, फिर दोबारा लिया, फिर इस तरीके से पाँच बार ले लिया क्योंकि पाँच गायों को दिया है, ठीक है। और वो हमें क्या देगा बेटा, हर बॉक्स में एक हिस्सा शेष बचेगा। हर बॉक्स में देखो एक दो तीन चार पाँच, पाँच हिस्से शेष बचे हैं, ठीक है। अब बेटा थ्री बाई फोर को गुना करो पाँच से, या फिर आप इनको ऐसे जमा करो, ये ही आंसर आएगा। देखो नीचे के सारे सेम है तो चार लिख दिया हमने यहाँ। ऊपर देखो तीन और तीन छः हो गए, ये तीन और तीन छः हो गए, फिर छः और छः कितने हो गए बारह, और ये जो तीन बचा इसमें जोड़ो तो पंद्रह आ गया हमारा। ऐसे ही या फिर आप क्या करो, थ्री बाई फोर को one minute, three by four को क्या करो बेटा, एक मिनट, जो आपका थ्री बाई फोर्थ है बेटा उसको आप गुना करो, किससे, पाँच से गुना कर दो, क्योंकि पाँच गायों को दिया था ना, तो थ्री बाई फोर को पाँच से गुना किया। तो गुना कैसे करते हैं बेटा, गुना का मतलब इसके नीचे हम एक लिख सकते हैं, तो गुना में क्या होता है, ऊपर वालों को आपस में, नीचे वालों को नीचे से गुना कर देते। तो तीन पंजे कितना होता है, पंद्रह होता है, और चार को एक से गुना करोगे तो चार आएगा। देखो सेम आंसर आया जो हमारा जमा करने पर भी आया था, ठीक है। तो हम जितनी बार उसको जमा करते हैं उसको बजाय हम उससे उतनी बार गुना कर देते हैं, ठीक है। अब जैसे नीचे देखो, परिमेय संख्याओं की गुना बहुत आसान है, बस दो या दो से अधिक परिमेय संख्याओं के अंश को अंश से और हर को हर से गुना करने पर हमें प्रतिफल प्राप्त हो जाता है। अंश मतलब जो ऊपर के हैं, हर मतलब जो नीचे के हैं, ठीक है। अब बेटा देखो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन क्या है, सीमा हर रोज एक किताब को पढ़ने के लिए आधा घंटा लगाती है, ठीक है। वह किताब को एक बाय तीन दिनों में पूरा पढ़ लेती है। उस, उसने उस किताब को पढ़ने के लिए कुल कितना समय लगाया, तो हमें समय निकालना है। पहले क्या बोला है, रोज किताब को पढ़ने में आधा घंटा देती है, तो आधा घंटा मतलब एक घंटे में बात हो रही है, ठीक है। तो हमने ये पूरा ले लिया, उस एक घंटे का ये आधा हिस्सा क्या करती है वो एक दिन लगाती है पढ़ने के लिए, ठीक है। तो एक दिन में वो इतनी किताब पढ़ती है, एक हिस्सा। अब हमने यहाँ पर तीन हिस्से क्यों किए, क्योंकि बेटा नीचे क्या था, तीन था, तो तीन हिस्से कर दिए, और यहाँ पर क्या था बेटा, दो, तो हमने दो हिस्से किए थे इसके, ठीक है। और एक हिस्सा वो पढ़ती है, हमने इसको कलर कर दिया। अब क्या बोला है कि वो कुल समय कितना लेगी पढ़ने में, तो कितना लेगी बेटा, उसने एक हिस्सा पढ़ने में कितना लिया, आधा घंटा लिया, ठीक है। तीन हिस्सों को पढ़ने में क्या करेगी, इसको इससे गुना कर देंगे बस सीधा, ठीक है। तो गुना करके देखो क्या आता है बेटा, अब इनको गुना करोगे, ऊपर से ऊपर को करोगे तो एक आ जाएगा, नीचे से नीचे करोगे तो छः आ जाएगा। तो इतने घंटे लगेंगे उसको पढ़ने में, ठीक है। तो इस तरीके से आपका आंसर आ जाए, बस आपको गुना कर देना है आपस में। अब यहाँ पर देखो बेटा क्या दे रखा है, एक इमारत की ऊंचाई इतने मीटर है, उसके बगल में दूसरी इमारत की ऊंचाई उसकी ऊंचाई की टू बाय थर्ड भाग है। अब इसका क्या मतलब हुआ, इसकी ऊंचाई की इतने हिस्से, मतलब इसका मतलब होता है बेटा कि इन दोनों को गुना कर दो आपस में, ठीक है। दूसरी इमारत की ऊंचाई आ जाएगी आपकी, ठीक है। एक इमारत की दे रखी है, दूसरी उसका इतना हिस्सा है, तो उससे गुना कर दो, ठीक है। जैसे कोई बोल दे कि एक वस्तु दस गुना है, एक वस्तु दस है, मान लो दस वस्तु है, उसका आधा हिस्सा कितना होगा? तो बेटा दस का आधा पाँच होता है तो, तो देखो हमने गुना करा, हमने क्या किया, वन बाई टू पार्ट बताओ, वन बाई टू का मतलब आधा होता है, तो क्या हो जाएगा बेटा, देखो पाँच आंसर आ गया हमारा। तो हम यही तो कह रहे हैं दस का आधा हिस्सा पाँच होता है, तो यही बोला गया कि इमारत की ऊंचाई कितनी है, इतनी है, और उसका इतना हिस्सा दूसरी ऊंचाई की हाइट होती है, तो उसको इससे गुना कर दो तो जो आएगी वो उसकी ऊंचाई आ जाएगी। तो करो बेटा ट्वेंटी थ्री बाई टू को गुना करो टू बाई थ्री से, तो नीचे को क्या आएगा, छः आ जाएगा, ऊपर क्या आएगा, तीन दूनी छः, ठीक है, और साथ में ये क्या है बेटा, दो दूनी चार, ठीक है। अब इसको डिवाइड करो फिर से, तो ये क्या आएगा, दो तिया छः, दो दूनी चार और दो तिया छः, ठीक है। तो इसकी ऊंचाई भी, इसकी ऊंचाई कितनी आ गई बेटा, ट्वेंटी थर्ड बाई थ्री, ठीक है, ट्वेंटी थ्री बाई थ्री। अब ये आगे कट नहीं रहा किसी से, तो ये इसकी ऊंचाई है, ठीक है। ये समझ आ गया आपको? मैं साफ साफ करके बता देती हूँ फिर से ताकि आपको दिक्कत ना हो। ट्वेंटी थर्ड बाय टू को गुना करना है आपको टू बाई थ्री से, ठीक है। तो गुना करने के लिए ऊपर से ऊपर की गुना करो, तो दो तिया छः, दो दूनी चार, नीचे दो तिया छः। अब ये कट रहे हैं एक दूसरे से तो काट दो, दो से कट गए, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो आपकी जो दूसरी इमारत की ऊंचाई कितनी आ गई, ट्वेंटी थर्ड बाय थ्री। तो आप लिखोगे कि दूसरी इमारत की ऊंचाई ट्वेंटी थ्री बाई थ्री है, ठीक है, ऐसे लिख दोगे। अब नेक्स्ट बेटा कि ये दिया है, इन दोनों को गुना करना है, तो सात पंजे पैंतीस और पाँच सते पैंतीस, तो फिर काटो। हमें सबसे छोटे सरल उसमें करना होता है, आप पढ़ चुके हो। सरल का मतलब क्या होता है, जब आगे ऊपर और नीचे वाली एक दूसरे को डिवाइड ना कर सके, वो उसकी सरल कह सकते हो कि सरल होती है अवस्था उसकी, ठीक है। पैंतीस से पैंतीस डिवाइड होके क्या बचा, एक, तो इसका आंसर एक आ गया। अब यहाँ पर बेटा देखो ये माइनस टू है और ये थ्री है और नीचे फोर, फाइव और फोर है। मैं बड़ा करके दिखाती हूँ। तो आप इसको कैसे करोगे, ऊपर वाले से ऊपर को कर दो, इससे ऊपर वाले से करोगे तो क्या आएगा, दो तिया छः, लेकिन एक माइनस है तो यहाँ माइनस लग जाएगा, पाँच चौके पाँच चौके बीस, तो ये आंसर आ गया। फिर बेटा नीचे देखो दस दूनी क्या आएगा, बीस, और बीस एकम बीस। अब ये इससे कट सकता है तो यहाँ पर क्या है, इसका आंसर भी वन आ जाएगा, ठीक है, फोर्थ वाले का। और इधर वाले का देखो बेटा ये माइनस वन है और ये वन है, इन दोनों को गुणा करोगे तो क्या आएगा, वन, और माइनस है तो एक बार माइनस लगा दोगे। अगर यह दोनों बार माइनस होता तो ये प्लस हो जाता। मैंने तुम्हें बताया था अगर माइनस माइनस को प्लस करते तो गुना करते तो प्लस आता है, माइनस को प्लस से गुना करो तो भी माइनस, और माइ प्लस को गुना करो माइनस से तो भी माइनस, मतलब कि जब सेम चिन्ह होंगे दोनों के तो हमारे पास क्या आता है बेटा, सेम आता है चिन्ह, पॉजिटिव आता है हमेशा, ठीक है। माइनस को माइनस से गुना करो या प्लस को प्लस से गुना करो तो आपके पास प्लस ही आएगा दोनों कंडीशन में। और अगर यहाँ पर एक भी दोनों चिन्ह अलग अलग है तो हमेशा माइनस आएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो बेटा एक क्या है, ये धनात्मक है और एक ऋणात्मक, एक ऋणात्मक है और एक धनात्मक है, तो हमारे पास ऋणात्मक वैल्यू आएगी हमेशा। ये वन आ गया, नीचे से गुना करो तो कितना हुआ, दो तिया छः। अब यहाँ पर भी ऋणात्मक, अब बेटा ये दोनों एक दूसरे से कट जाएंगे तो हमारे पास पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगी वन बाई सिक्स, ठीक है। अब नीचे वाले से कट गया, ये याद रखना, ठीक है। ये तरीके हैं अलग अलग बता बताए गए हैं आपको वैरायटी के। फिर दो को जीरो से करेंगे तो बेटा जीरो एक ऐसी है जिसके साथ किसी भी चीज़ को गुना करो तो हमेशा वो जीरो होती है। जैसे शरारती बच्चे के साथ बैठकर सब शरारती हो जाते हैं, तो ये समझ लो ये जीरो आ गई ऊपर। फिर नीचे क्या है, छः कम छः, तो ये आंसर है आपका। अब नेक्स्ट बेटा ये क्या है, छः को गुना करो चौदह से, ठीक है, तो क्या होएगा, छः चौक चौबीस, छः कम छः, सात और एक आठ, एटी फोर आ गया। नीचे देखो पाँच सते पैंतीस, अब नीचे माइनस भी है तो ये माइनस आ जाएगा, तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट बेटा यहाँ पे देखो और किसी चीज़ से कट सकता हो तो काट के देख लिया करो, नहीं कटता है तो फिर एज it is छोड़ दिया करो उसको। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में बेटा इतने ही, अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.